प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप लोगों की तैयारी बेहतर चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में जो आपका rajasthan cet का 28 सितंबर का फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है, 28 सितंबर फ़र्स्ट शिफ्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न देखिए पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म राजनीतिक कार्यकर्ता संबंधित रियासती राज्य सुमेलित नहीं है? भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी कोटा, ये सुमेलित नहीं है। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो ये कथन दिए गए हैं और ये विकल्प दिए गए हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए, दोनों ए और आर सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि 1857 की क्रांति को दबाने के लिए बीकानेर के किस शासक ने अंग्रेजों को सैन्य सहायता दी थी? Sardar Singh. Option number A जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, किसके नेतृत्व में 25 अप्रैल 1934 को कटराथल में आयोजित विशाल महिला सम्मेलन में हजारों महिलाओं ने भाग लिया था? Kishori Devi. Option number C जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भरतपुर राज्य के स्वतंत्रता आंदोलन में निम्न में से कौन एक नेता थे? भरतपुर राज्य के स्वतंत्रता आंदोलन में किशन लाल जोशी एक नेता थे। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, देखिएगा 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच समझौता किसने करवाया था? तो 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच समझौता ये कराया था बाल गंगाधर तिलक ने। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, जेल में अन्याय के खिलाफ भूख हड़ताल के कारण मारवाड़ लोक परिषद के किस नेता की मृत्यु 19 जून 1942 को हुई थी? Bal Mukund Vissa. Option number D जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा।
सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था मार्ले मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था? ये ऑप्शंस दिए गए हैं। तो मेरे प्यारे साथियों आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल जो तीसरा आपका जो है आंसर ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ये वाला कि प्रांतीय विधानसभा में दलितों के लिए आरक्षित सीटें। अगला प्रश्न पूछा गया था मेरे प्यारे साथियों कि जैसलमेर का गुंडाराज पुस्तक के लेखक निम्न में से कौन थे? सागरमल गोपा, हीरालाल शास्त्री, जयनारायण व्यास, माणिक्यलाल वर्मा। जैसलमेर का गुंडाराज पुस्तक के लेखक कौन थे? Sagarmal Gopa. Option number A जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था निम्नलिखित में से क्या लॉर्ड कर्जन से संबंधित है? लॉर्ड कर्जन से क्या संबंधित है? 1905 का बंगाल विभाजन। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि संत हरिदास डैश किस संप्रदाय के संस्थापक थे? संत हरिदास जो है ना ये निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक थे। तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था इनमें से कौन मांड गायन में सिद्धहस्त नहीं है? इनमें से कौन मांड गायन में सिद्धहस्त नहीं है? गुलाबो। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि ताड़ना एवं मोर बंदिया विवाह निम्न में से किस जनजाति में प्रचलित है? गरासिया जनजाति में प्रचलित है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए पूछा गया था निम्नलिखित में से बौद्ध धर्म से संबंधित पुरातात्विक अवशेष कहाँ मिले हैं? बैराठ विराटनगर। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि लोक कला मंदिर ये कहाँ पर स्थित है? तो लोक कला मंदिर जो है ना ये उदयपुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? उदयपुर। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओके सो यार नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि वेली क्रिश्चियन रुक्मणी री के रचयिता किस शासक के दरबारी कवि थे? वेली क्रिश्चियन रुक्मणी री के रचयिता किस शासक के दरबारी कवि थे? तो मेरे प्यारे साथियों अकबर इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, यानी कि option number C. So next question पूछा गया था गोपाल सैनी का संबंध राजस्थान की किस हस्तकला से है? तो गोपाल सैनी का संबंध ब्लू पॉटरी से है। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया था मेरे प्यारे साथियों राजस्थान की पहली जनजाति बालक हॉकी अकादमी कहाँ स्थापित की गई है? तो राजस्थान की पहली जनजाति बालक हॉकी अकादमी जो है ना ये स्थापित की गई है उदयपुर में। तो उदयपुर इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी।
अगला प्रश्न पूछा गया था, कर्नल टॉड के अनुसार मीणाओं का मूल निवास स्थान निम्न में से कौन सा था? कर्नल टॉड के अनुसार मीणाओं का मूल निवास स्थान निम्न में से कौन सा था? काली खो पर्वतमाला। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, सो क्या नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि बडोली कोटा के शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो बडोली कोटा के शिव मंदिर का जो निर्माण है ना, ये करवाया था मिहिरकुल ने। किसने करवाया था? मिहिरकुल। तो मिहिरकुल यानी ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि इला ना देड़ी अपाड़े हालरिया हुलराय पूत सिखावे पालरे मरण बड़ाई माए, उपयुक्त पंक्तियां किस ग्रंथ से ली गई हैं? तो ये जो पंक्तियां आप देख रहे हैं ये पंक्तियां ली गई हैं वीर सतसई से। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए इसमें सुमेलित करने वाला प्रश्न ये है। सबसे पहले मैं आंसर क्लियर कर देता हूं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी, ये वाला जो आप देख रहे हैं ये आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, अब सुमेल कैसे करना है? गोगा जी का तो हो जाएगा ददरेवा से, ठीक है, और पाबू जी का हो जाएगा कोहू से हो जाएगा, और हड़बू जी का हो जाएगा भुंडोल से, और फत्ता जी का हो जाएगा शांतु से। तो इस प्रकार से जो है आप लोग सुमेल कर सकते हैं। ओके, देखिए अगला प्रश्न पूछा गया था कि कौन सा पशु मेला और जिला सही सुमेलित नहीं है? एक पहला तो चंद्रभागा पशु मेला झालावाड़, झालावाड़, गोगामेड़ी पशु मेला हनुमानगढ़, शिवरात्रि पशु मेला सवाई माधोपुर, रामदेव पशु मेला नागौर। तो सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा, शिवरात्रि पशु मेला सवाई माधोपुर, सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न पूछा गया था किस ग्रंथकार ने अपने ग्रंथों का नाम बीकानेर महाराजा अनूप सिंह के नाम पर रखा था? तो ये रखा था भाव भट्ट ने। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन कालीबंगा सभ्यता के विषय में सही नहीं है? आंसर वैसे हो जाएगा आपका प्राक हड़प्पा अग्निवेदियों के साक्ष्य मिले हैं। सो क्या नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था राजस्थान में नरसिंह के नाम से कौन प्रसिद्ध है? नरसिंह के नाम से कवि दुर्लभ जी प्रसिद्ध हैं। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था कनफटे जोगी डमरू एवं सारंगी वाद्य यंत्रों के साथ किस देवी के गीत गाते हैं? जीर्ण माता। ए ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मेवाड़ राजघराने के अन्योष्टि स्थल का नाम क्या है? मेवाड़ राजघराने के अन्योष्टि स्थल का नाम क्या है? माँ सत्य, ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, निम्नलिखित में से राजपूताना के किस क्षेत्र पर वरिक वंश ने शासन किया था? बयाना। इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा बयाना। अगला प्रश्न देखिए पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा लोक नाट्य स्थान सुमेलित नहीं है? तुरा कलंगी मारवाड़, ये सुमेलित नहीं है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न पूछा गया था कि ओगनिया अंगूटिया सुरलिया आभूषण पहने जाते हैं सिर पर, कलाई पर, कानों में, पैरों में। ये आभूषण पहने जाते हैं कानों में, तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, महाराणा प्रताप ने चावड़ को अपनी राजधानी कब बनाया था? तो महाराणा प्रताप ने चावड़ को राजधानी अपनी बनाया था वर्ष 1585 ईस्वी में, तो ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये वाला, ये वाला, ये वाला, हाँ ये वाला, ये वाला क्वेश्चन है। आभानेरी तथा राज, राजौरगढ़ के कलात्मक वैभव किस काल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित हैं गुर्जर प्रतिहार। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न पूछा गया था कि हमीर हट नामक ग्रंथ किसने लिखा? हमीर हट नामक ग्रंथ जो है ना ये लिखा गया था चंद्रशेखर के द्वारा, तो चंद्रशेखर यानी कि ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, निम्नलिखित युद्धों में से उनके लड़े जाने के वर्ष के अनुसार पहले से आखिरी तक सही क्रम को चुनिए। आंसर की अगर मैं बात करूं तो आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर वी। वी जो है आपका ये करेक्ट हो जाएगा। कैसे, ध्यानपूर्वक देखिएगा। सारंगपुर का युद्ध, इसके बाद गागरोन का युद्ध, इसके बाद बयाना का युद्ध, फिर मावली का युद्ध। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि प्रथम उदय उत्कृष्ट डबल डेकर वातानुकूलित यात्री एक्सप्रेस ट्रेन किसके बीच चलती है? तो ये जो ट्रेन देख रहे हैं आप, ये ट्रेन चलती है बेंगलुरु और कोयम्बटूर के बीच में, तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, मलाज खंड किस खनिज उत्पादन से संबंधित है? तो मलाज खंड जो है ना ये संबंधित है मेरे प्यारे साथियों तांबा उत्पादन से। किससे संबंधित है? तांबा उत्पादन से। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा।
राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण बैंक नाबार्ड की जो स्थापना है ना, ये हुई थी 12 जुलाई 1982 को। तो सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य कोयला क्षेत्र सही सुमेलित है? ओडिशा, संबलपुर। तो ऑप्शन नंबर वी सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, भारत में कॉफी उत्पादक राज्यों का निम्नलिखित में से घटता हुआ क्रम कौन सा है? Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh. C option correct हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था कि वेदांथल पक्षी अभ्यारण्य कहां पर स्थित है? कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। तो ये तमिलनाडु में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगस्त 2022 की स्थिति के अनुसार भारत में कितनी घोषित आर्द्र भूमियां हैं? अगस्त 2022 की स्थिति के अनुसार भारत में कितनी घोषित आर्द्र भूमियां हैं? 75 यानी कि 75। ऑप्शन नंबर वी सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढालों पर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढालों पर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय सदाबहार। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, भारत के किस राज्य में पवन ऊर्जा की सर्वाधिक क्षमता विद्यमान है? गुजरात। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सलाल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो मेरे प्यारे साथियों, सलाल परियोजना जो है ना चिनाब नदी पर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। रातानाटा हवाई अड्डा अपनी सेवाएं उपलब्ध कराता है। तो रातानाटा हवाई अड्डा जो है ना ये अपनी सेवाएं जोधपुर को उपलब्ध कराता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में जिस जिले में ग्रामीण लिंगानुपात सबसे कम था वह है धौलपुर। तो ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। सुबह नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, बीसलपुर बांध का निर्माण किस वर्ष में पूर्ण हुआ? तो बीसलपुर बांध का जो निर्माण है ना ये किस वर्ष में पूर्ण हुआ था? 1999 में। तो ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। जल उपलब्धता के अनुसार पर कौन सी नदी बेसिन राजस्थान में द्वितीय स्थान पर है? Banas basin. Option number A जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था? ऊपर कथन दिए गए हैं, नीचे ऑप्शंस दिए गए हैं। आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ए सही है लेकिन आर गलत है, ये वाला सही हो जाएगा। राजस्थान के दक्षिणी क्षेत्रों में सागवान के वृक्ष अधिक पाए जाते हैं।
देखिए अगला प्रश्न पूछा गया, राजस्थान के किस भाग में एंटीसोल्स जो मृदा है पाई जाती है? राजस्थान के पश्चिमी क्षेत्र में एंटीसोल्स मृदा पाई जाती है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। कौन सा खनिज खनन क्षेत्र सुमेलित नहीं है? कौन सा खनिज खनन क्षेत्र सुमेलित नहीं है? तो मेरे प्यारे साथियों रॉक फास्फेट बोरोडिया ये सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, आकल काष्ठ जीवाश्म उद्यान निम्न में से किस जिले में स्थित है? आकल काष्ठ जीवाश्म उद्यान जो है ना ये जैसलमेर में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। गिरल लिग्नाइट ताप शक्ति परियोजना किस गांव में स्थित है? तो गिरल लिग्नाइट ताप शक्ति जो परियोजना है ना ये धुमली गांव बाड़मेर में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार डूंगरपुर और बांसवाड़ा जिलों में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? A W, option number D जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। इससे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, राजस्थान राजस्थान में किस वृक्ष से कत्था निकाला जाता है? खैर, सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा नदी संबंधित जिला सुमेलित नहीं है? वात्रक बांसवाड़ा ये सुमेलित नहीं है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, राजस्थान में सोयाबीन उत्पादक प्रमुख क्षेत्र हैं। राजस्थान में सोयाबीन उत्पादक क्षेत्र कौन से हैं? हाड़ौती पठार, ऑप्शन नंबर वी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिले हैं अवरोही क्रम में Jaipur, Jodhpur, Alwar, Nagaur, option number A जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि राजस्थान में ऑयल रिफाइनरी की स्थापना कहाँ की जा रही है? तो राजस्थान में ऑयल रिफाइनरी की स्थापना बाड़मेर में की जा रही है। कहाँ पर की जा रही है? बाड़मेर, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, विधानसभा चुनाव में अस्पष्ट बहुमत के कारण राजस्थान में राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया था? तो मेरे प्यारे साथियों वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में लगाया गया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की चयन समिति में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं होता है? राज्यपाल शामिल नहीं होते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है?
पेसो अधिनियम अनुसूची पाँच के नौ राज्यों में लागू है, तो सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, राजस्थान में राजस्व मंडल की स्थापना कब हुई थी? तो राजस्थान में राजस्व मंडल की स्थापना हुई थी मेरे प्यारे साथियों वर्ष उन्नीस सौ उनचास में, तो ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के ऐसे अध्यक्ष को चिन्हित कीजिए जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश भी रहे हैं। Syed Sagir Ahmad, option number C जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है? राजस्थान के सभी मंत्री कैबिनेट मंत्री हैं, ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन सत्य नहीं है? रामसे मैकडोनाल्ड ने कलेक्टर को संस्थागत करिश्मा कहा था, ये विकल्प जो है कथन ये गलत हो जाएगा, ठीक है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, राजस्थान उच्च न्यायालय का उद्घाटन राजप्रमुख सवाई मानसिंह द्वारा डैश में किया गया था, तो ये किया गया था 29 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन राजस्थान से राज्यसभा चुनाव 2022 में निर्वाचित नहीं हुआ था? Shri Subhash Chandra, option number D जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? दो सौ तैंतालीस जेड सी जिला योजना समिति का गठन, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था मेरे प्यारे साथियों, मानव गरीबी सूचकांक एच पी आई वंचन को समग्र सूचकांक के रूप में मापता है। दीर्घायु ज्ञान और जीवन स्तर, सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, योजना आयोग को दिए गए संस्थान में से किसके द्वारा प्रतिस्थापित किया गया है? नीति आयोग के द्वारा प्रतिस्थापित किया गया, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि माल और सेवा कर नेटवर्क जीएसटीएन के संबंध में निम्नलिखित में से कथनों पर विचार करें। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों, पहला और दूसरा। अगला प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित में से क्या भारतीय अर्थव्यवस्था की कृषि और संबंध सेवाओं में सम्मिलित नहीं है? खाद्य प्रसंस्करण, ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन का एक उद्देश्य कुछ फसलों के उत्पादन में वृद्धि करना है, जो है चावल, गेहूं और दालें। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था मेरे प्यारे साथियों कि निम्नांकित में से किस देश ने वर्ष 2021-22 में भारत में सर्वाधिक निर्यात किए?
USA. Option number B correct हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, जनगणना 2011 के अनुसार भारत के किस राज्य का लिंगानुपात सर्वाधिक है? केरल का लिंगानुपात सर्वाधिक है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था मेरे प्यारे साथियों, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्न पर विचार कीजिए, उपरोक्त में से कौन से मौद्रिक नीति के घटक हैं? डी ऑप्शन जो है ये सही हो जाएगा, तीसरा और चौथा, खुले बाजार की क्रियाएं और बैंक दर। अगला प्रश्न पूछा गया था, भारत में राजकोषीय नीति किसके द्वारा तैयार की जाती है? तो भारत में राजकोषीय नीति जो है ना, वित्त मंत्रालय के द्वारा तैयार की जाती है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। जीएसटी पहचान नंबर के संबंध में क्या सही नहीं है? यह एक 16 अंक एवं अक्षरों का कोड है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, राजस्थान में मुख्यमंत्री राज्य नीर योजना किस वर्ष में घोषित की गई थी? वर्ष 2020 में घोषित की गई, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। HPCL Rajasthan refinery limited, Hindustan petroleum corporation limited HPCL एवं राजस्थान सरकार के मध्य कितनी इक्विटी भागीदारी का संयुक्त उद्यम है? क्रमशः 74 एवं 26%। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि पंचायती राज के किस स्तर पर एक साथिन का चयन महिला विकास कार्यक्रमों के लिए मानदेय महिला कार्यकर्ता के रूप में किया जाता है? ग्राम पंचायत, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है, सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, भूजल प्रबंधन के लिए हेलीबोर्न सर्वेक्षण तकनीक का प्रारंभ राजस्थान के किस जिले में किया गया है? तो ये किया गया मेरे प्यारे साथियों जोधपुर में, ऑप्शन नंबर वी सही हो जाएगा। राजस्थान में मक्का की खेती के प्रमुख जिले हैं, तो राजस्थान में मक्का की खेती के लिए प्रमुख जिले हैं चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा और बूंदी, ऑप्शन नंबर वी सही हो जाएगा। सुबह नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, राजस्थान खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड द्वारा खादी प्लाज्मा का निर्माण कहाँ किया जाएगा? जयपुर में किया जाएगा, ऑप्शन नंबर वी सही हो जाएगा। निम्नांकित में से किन्हें परवन वृहद परियोजना से सिंचाई सुविधा मिलेगी? झालावाड़, बारां, कोटा जिलों के 637 गांवों को, ऑप्शन नंबर वी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सुबह नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, वर्ष 2021-22 में राजस्थान में उद्योग क्षेत्र का स्थिर 2011 बार कीमतों पर सकल राज्य मूल्य वर्धन में क्षेत्रीय योगदान क्या है?
छब्बीस दशमलव चौंतीस प्रतिशत। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया, राजस्थान में उत्सव भोज योजना ये किससे संबंधित है? तो राजस्थान में उत्सव भोज जो है ना मिड डे मील योजना से संबंधित है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, श्रम ब्यूरो शिमला सितंबर 2020 से राजस्थान के किन केंद्रों के लिए औद्योगिक श्रमिकों हेतु उपभोक्ता मूल्य सूचकांक आधार वर्ष 2016 जारी किया गया है? Alwar, Bhilwara, Jaipur. Option number A जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सुबह नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2022 पर नारी शक्ति पुरस्कार से निम्नलिखित में से किसे सम्मानित किया गया है? बतूल बेगम को सम्मानित किया गया, तो ऑप्शन नंबर वी सही हो जाएगा। पद्म पुरस्कार 2022 के अधोलिखित प्राप्तकर्ताओं में से राजस्थान से कौन संबंधित हैं? चंद्र प्रकाश द्विवेदी। सी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, वर्ष 2023 का जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन निम्न में से किस देश में प्रस्तावित है? भारत। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। मई 2022 में त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? त्रिपुरा का नया मुख्यमंत्री डॉक्टर माणिक साहा को नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न पूछा, जनवरी 2022 को केंद्र सरकार को पीएम बाड़ी योजना का शुभारंभ राजस्थान के किस जिले में किया गया? प्रतापगढ़। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि युवा मामले और खेल मंत्रालय ने वर्ष 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार अंचिता शरत कमल को देने की घोषणा की गई, इनका संबंध किस खेल से है? तो गाइस इनका जो संबंध है ना टेबल टेनिस से है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। हाल ही में जारी वैश्विक भूख सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? 107वां स्थान है। ऑप्शन नंबर वी सही हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल को जुलाई 2022 में यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल किया है? मोहनजोदड़ो। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, 2025 विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप की मेजबानी निम्न में से कौन सा शहर करेगा? Tokyo. Option number V correct हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, अगस्त 2022 तक भारत में कुल 75 रामसर स्थल, इनमें से सर्वाधिक रामसर स्थल किस राज्य में है? सर्वाधिक रामसर स्थल जो है ना तमिलनाडु में, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था कि पेज फॉल्ट तब होता है जब, पेज फॉल्ट तब होता है जब पेज मेमोरी में मौजूद नहीं है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओके।